हलो मेरे प्यारे दोस्तों कैसे हैं आप सभी आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार कुई हैं जैसे कि एल पि आप आपको देखने को मिलेगा इन ost घॉपीज्इयों पर्सकि ने वाले सालमे आपके सामने देखने को मिल सकती है तो उमीद करूंगा कि आप सभी विद्धियार्तियों के लिए कूछ ऐसी चीज में करा जो आप सभी लोगों के लिए helpful रहे हैं आज का session खाश क्यूं है खास इसलिए है क्योंकि ये मैं 100% बोल रहा हूं कि ये 5 question आपके किसी ना किसी shift में पूछे जाएंगे और वो shift आप में से किसी भी student की हो सकती है आपकी भी हो सकती है सुवांकर आपकी भी हो सकती है गौरव आ आपकी भी हो सकती हरे कृष्णा तो आप सभी विध्यारती किसी की भी ये 5 questions किसी की भी shift में आ सकते हैं और ये बहतरीन 5 questions मेरे experience में आपको कराने वाला हूं हर question के लिए मैं आपको एक question भी दूंगा जो homework में आपको करना होगा हर question को जो मैं कराऊंगा तो उसके बाद आप आज के session को बिना किसी देरी के आप अगर मेरे साथ railway की complete तैयारी करना चाहते हैं चाहे वो ALP की हो चाहे वो RRB में अपने junior engineer की हो चाहे वो आपके group D की हो NTPC की हो RPF की हो अगर आप complete detail तैयारी करना चाहते हैं non technical part की तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं अपनी प्यारी application selection के लिए quick tricks by sahil sir application पर आपको कोई query है तो आप इस number पर calls कर सकते हैं और अभी batch लेने से फायदा है record breaking batch है यह RRB record breaking batch यह अब की बार जो सारे record बने थे पहले selection के वो सब तोड़ देगा जी बिलकुल vacancies भी अच्छी खासी आने वाली हैं तैयारी भी अच्छी खासी होगी इस पर अभी offer चल रहा है तो आप इस offer का फायदा उठाइए और अपनी application पर quick tricks by sahil sir पर आज ही जोड़िये क्योंकि समय निकलता जा रहा है हमारी classes अल्रेडी चालू है आपको जितनी भी classes है जो मेरी हो चुकी है वो VOD form में मिलेंगी यानि की recorded form में मिलेंगी और regular जो चल रही ह 9 बजे वो live class मिलेगी बाकी सभी teachers की classes आपकी live भी चल रही है recorded भी है तो आपको कोई tension लेने की जरुवत नहीं है आप लोग अगर individual batch लेना चाहते हैं उसमें भी offer चला रखा है तो वो भी आपका फायदा उठा सकते हो आप इसका railway math वाले बैच का अपनी application पर जाओ बढ़ि हरी सर की class भी आपके आती है यूपी पुलिस के लिए आज मेराथान है साथ बज़े से ग्यारा बज़े तक लगातार तो आईएगा आप पढ़िएगा जो यूपी पुलिस की तयारी करते हैं टेस्रीज लेना चाहते हो तो कुईक ट्रिस टेस्रीज अपने पास application है जहां पर आप टेस्रीज ले सकते हो आपको कोड लगाना है FIRST100 चलिए अब स्टार्ट करते हैं आज का सेशन पहला कुशन आपके स्क्रीन पर है यह बीच में डिवाइड का चिन है देखते हैं आप में से कौन बच्चा कर पाता है इन सभी प्रश्नों को चलिए करिए भया कि अब बहुत खुबसूरत बहुत खुबसूरत और अभी हमारे साथ असिस्टेंट लोको पाइलेट जो है कौशिक पो जुड़ चुके हैं थैंक्यू सो मच आयम असिस्टेंट लोको पाइलेट इन साउथ इस्टन बहुत बढ़िया कोशिक अब देखिए इसका अंसर दीजिए आप लोग सबसे पहले बोडमास का नियम कहता है कि छोटा ब्रेकेट में जो है वो सॉल्व करिए चार से काटा मैंने बारे को तीन बर यह हो गया सब तीन तीन नौ और माइनस दो दुनी चार प्लस का बीस तो तो 50 माइनस का 50 आपका जो आंसर आएगा वो आएगा 0 और इस तरह का कुशन आपके पेपर में 100% आने वाला है मैंने आपको कराया है उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने किया भी होगा अगला कुशन आप सभी लोगों के लिए है सेम टाइप और सेम पैटन पर है यह होमवर्क है जिसे आप अभी क्लास के बाद तुरंत मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे आप चाहे तो स्क्रीन शॉट ले ले चाहे तो कोई बात नहीं है लेकिन आपको यह करना है अगले कुशन की तरफ में आता हूँ अगला कुशन आपके सामने यह रहा करके बता है अब कभी भी ऐसे मैंने पहली बार भी बोला था आपको कि कभी भी आप x-8 से divisible बना रहे हो कि यह है divisible या कह रहे हो कि है तो है तो इसका यह x-8 बराबर 0 रखने पर x बराबर 8 रखने पर याने कि यह पूरी equation भी 0 हो जानी चाहिए क्योंकि अगर यह इसका root है तो इसके अंदर satisfy भी होगा तो आटू आटू 64 x का square प्लस 8a प्लस का 4 बराबर 0 यहां से हम calculate करेंगे 8a माइनस का 4 और माइनस का यह हो गया सा 4 तीया 12 6 तीया 18 और 19 196 तो 8a बराबर 196 a बराबर 8 दुनी 16 बचे कितने 3 8 चोके 32 ठीक है और बचे कितने आपके सामने 4 और .8 24.8 अंसर आ रहा है किसी को कोई problem तो नहीं है easily कर पा रहे हो कर पा रहे हो इस तरह का प्रशन आराम से कोई दिक्कत तो नहीं आ रही न कि किस तरह से आपको यह प्रशन करना है कि directly divide नहीं करना आपको equal to 0 रखके x की एक ऐसी value निकालनी है जो इसके अंदर satisfy हो जाए और अगर यह भिवाजित है तो यह 0 के बराबर होगा हमेशा logic clear है हाँ या नहीं प्लीज जवाब दे दें अगला question आपको homework में करना है जैसा कि मैंने आपको कहा था मुझे इनके answer चाहिए comment section में मैं यह बहले ही बोल रहा हूँ और यह एक नया segment है जो मैं आपके लिए कर रहा हूँ कि अगर डिवीडी ऐसे बोला जा रहा है कि यह equation इससे डिवाइड करने को बोला है कि है divisible है तो 0 रखने पर x की जो value आ रही है वो यह पुट कर दो और आपका जो a का मान है वो निकल कर आ जाएगा उठ तो करना पड़ेगा अगला question आपकी स्क्रीन पर है सम चत्र बुझ वन आप दा फेवरेट कोश्चन है रेलवे का फेवरेट कोश्चन है झाल में आपकी पर है वो यह यह आएगा रखने रेलवे जाएगा वो यह कि आएगे सम चत्र बातक जाना आपकी कोश्चन है झाल में देख है वोगेगा जैगे एवरे वो यह आपकी। झाल झाल है अब संचतर पुझ कर यह कोश न आ पकी प्रय पर पर आता है बोला कह दा रहा है कि संचतर पुझ ऐसी आकरती होती है इसकी सारी वजैhin बराबर सोती है चांत्य contract की एक बुझा की कि सम्चत्रवुज की सारी बुजाएं बराबर होती है अब सम्चत्रवुज की बुजाएं बराबर होती है आगे क्या बात बोली गई है आगे बात बोली गई है कि इसका एक विकर्ण 48 है तो दूसरा क्या होगा सम्चत्रवुज की कुछ खास बाते हैं उन पर ध्यान है कि विकंड दूसरे को 90 डिग्री पर काड़ते हैं एक विकंड अगर 48 है तो दूसरा अपने आप ही 24 हो जाएगा क्योंकि आधी भी हो जाते हैं अब यह वाला क्या होगा तो 90 डिग्री सामने हाइपोटेनस होता है और यहीं से ही आपको तो पांच बारा तेरे वाला ट्रिपलेट याद आएगा जिसको आज आप लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो दस चौबिस और चबिस तो यहां पर यह संदर्व समझ में आ गया होगा कि यह अगर चबिस है और यह अगर इस इसलिए ही कि 4 समकॉन तृमुज बनते हैं समझ तरवुज के अंदर है तो अगर यह 10 है कोंसा वाला हिस्सा आदा है विक पूरा विकण 20 हो गया पूरा विकर्ण आपका 20 हो जाएगा सर कोई फॉर्मूला लगाए क्या सर टिग्नोमेट्री में हाई लेवल कोश्चन का एक सेशन सब आएगा यह सब कुछ आने वाला है वह आपकी टेंशन नहीं है वह मेरी टेंशन है लेकिन एक दिन में जुमेट्री भी एक दिन में में पूच नहीं हो सकता आज आगर आएं हें और आप कौपी पैस्ट डाल रहे हैं इससे नहीं होगा रगूर पढते留言 अचलिए एक दूसरा व्रमूला आपको बता देना चाहता हूं अगर डाइगूनल निकालना चाथे तो पहले विकर्ण का स्कु hype के बराबर हो उजाता है चार गुना भुजा के स्कॉयर के पहले विकर्ण का स्कॉयर दूसरे विकर्ण का स्कॉयर वह बराबर हो जाता है चार गुना भुजा स्कॉयर के ठीक है चलिए अगला प्रश्न यह आपका homework है जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि एक question मैं जब concept आपको बताऊंगा तो दूसरे question के लिए मैं आपसे चाहूंगा कि आप मेरे को answer निकाल कर दें ओके अगला question आपकी screen पर यह लीजे अब यह देखिए कितना गजब का question है अब मैं पूरा आपको आज इस lecture से यह 15 degree वाला concept ही खतम कर दूँगा दिमाग से आपके देखो मैंने हर बच्चे को जो मेरे students हैं और जो मेरे students हैं जो मेरे वीडियो देखते हैं वही मेरे students हैं यहाँ पर मैं कहतकता हूँ कि यहाँ पर अगर मैं 15 degree बोल रहा हूँ और यहाँ पर मैं 75 degree बोल रहा हूँ तो मैंने एक right angle triangle आपको बताया हुआ था याद आ रहा है क्या कि 15 degree के सामने एक अनुपात होता है root 3 minus का 1 और 75 degree के सामने होता है root 3 plus का 1 और 90 degree के सामने होता है 2 root 2 पहले तो आप इस triangle को बना लो उससे आपको second नों में आसानी हो जाएगी कैसे कि अगर कल को मान लो आपको 10 15 निकालना है तो 10 15 यह रहा क्या है 10 15 लंब बटे आधार यह ले भाईया हो गया मज़ा और यह जो गार बढ़िया लगा ना अब मान लो आपको कह रहा है cot 15 निकालो तो cot 15 यह निकाल ले लो सार root 3 plus का 1 upon root 3 minus का 1 उल्टा कर दो क्योंकि 10 और cot आपस में उल्टे होते हैं अब आप चाहो तो output कर दो तो मैं रख देता हूँ कि root 3 minus का 1 upon root 3 plus का 1 plus root 3 plus का 1 upon root 3 minus का 1 अब यहां क्या हो रहा है solve करना पड़ेगा इसको इससे cross multiply इसको इससे cross multiply तो root 3 minus 1 का whole square root 3 plus 1 का whole square नीचे a square minus b square तो 3 में से 1 गया तो 2 a square minus b square तो root 3 का square 3 और 1 का square 1 तो 3 में से 1 गया तो 2 याद करो a minus b का a plus b का whole square plus a minus b का whole square क्या होता है दो गुणा root 3 का square और 1 का square बटे 2 तो यहां आपका जो उत्तर आ रहा है वो 4 आ रहा है निकल के क्या आ रहा है भाईया 4 आ रहा है तो क्या आपका answer 4 आ गया क्या आप में से किसी को कोई तकलीफ इस question को क्या paper में ऐसी भी बनाया जा सकता है कि under root 10 15 और cot 15 निकाल कर बताओ तो answer कितना हो जाएगा अगर आपसे पूछा जाए under root 10 15 और cot 15 क्या होता है तो answer इसका 2 हो जाएगा यह भी paper में पूछा जा सकता है आपसे सर मेरे को अगर मान लो यह नहीं आता हो triangle तम मैं कैसे करूँगा तो मैंने का उसका अलग जुगाड है चलिए क्या जुगाड है भईया क्या 10 15 को आप लिख सकते हो sin 15 बटे cos 15 हाँ और squat 15 को लिख सकते हो cos 15 बटे sin 15 आप बोलेंगे यह सर लिख सकता हूँ अब फिर से वही cross multiply करोगे तो sin square 15 plus cos square 15 नीचे कितना आ रहा है sin 15 और cos 15 किसी को कोई problem कोई problem है क्या नहीं तो यहां तक हमने देखा तो यह आगया 1 upon sin 15 और cos 15 जितना मैं जानता हूँ मैंने उपर नीचे 2 का गुणा कर दिया तो 2 sin theta cos theta कितना होता है 2 sin theta into cos theta यह बराबर हो जाएगा 2 sin theta sorry sin 2 theta के बराबर होता है बस मामला set है sin 2 theta यानि कि sin 30 और sin 30 की value एक बटेद होती है तो 2 उपर आ जाएगा तो 2 into 2 4 answer आ गया अगर आपको यह नहीं आता तो ताम जहम निकालना विकालना जो भी है तो भी आप कर सकते हूं कोई दिक्कत है हाँ लेकिन value याद होनी चाहिए कल को paper में काम आएंगी तो कौन करवाएगा फिर paper में तो यह काम आनी है यह तो सत्ते बात है हाँ अब अगला question देखेंगे यह आपको करना है कैसे करेंगे वही triangle वाला case काम आएगा अपना यहाँ 15 है यहाँ 75 है अब आपका दिमाग में चाहता हूं कि आप लगाएं क्योंकि मैंने आपको बता दिया कि यह रूट 3-1 यह रूट 3-1 और यह रूट 2 होता है तो cos ठीटा कैसे निकालोगे cos 75 तो अल्टीमेटली बता दूं कि cos 75 जो है न वह साइन 15 की बराबर होता है तो मैं करवाई देता हूँ लो तो यह कितना हो गया भाई या 2 साइन 15 हो गया साइन 15 तो साइन ठीटा क्या होगा लाल बते कका साइन ठीटा होता है लंब बते कण लंब यह रहा और कण यह रहा तो टूंट Too root 3-1 upon 2rute 2 टू से टू गया सब होगा foundation में सब कुछ होगा foundation में सारी चीज़े detail में होगी ऐसी होगी कि आप लोगों के दिमाग में छप जाएंगी आप उसके लिए निश्चिंत रहिए बिल्कुल अगला question आपकी स्क्रीन पर है most repeated questions करवा रहा हूं और last question की series आपके सामने है करिए करें कि रंजन ओफ लाइन करके आप अपना पैसा और समय दौनों वेश्ट करोगे कि वहां के बच्चे लॉट लॉट के सारे आ रहे हैं तब बच्चे आ रहे हैं कि बोले कहीं ओफ लाइन करने की जरवत क्या है पांच दस गंटे बिगड़ते मतलब नहीं निकलता ना इधर के रहते ना इधर के रहते अराम से पढ़ रहें कई बच्चे आ गए बहुत सारे तो यहां एक फॉर्मूला होता है वह क्या होता है सर एसी एफ इंटू एलसी एम बराबर क्या होता है या पहली संख्या 66 तो आपका जो राइट आंसर आ रहा है वो 66 आ रहा है तो भाया यह थे आपके most repeated questions और आपको खुद को मैसूस हो गया हो कि यार इन मेसे तो question आने वाले हैं बिलकुल आएंगे यार करवाई से लिए गए यह आपका homework है तो आज homework के लिए आपको 4 question दिए गए अभी करने comment section भर देना है अगर आपके नहीं answer आते हैं या आप नहीं करते हो तो फिर ऐसी sessions लाने का मेरे आने वाले future में कोई मतलब नहीं रह जाएगा जहां मैं आपको कुछ देख कर जाओं और आप try भी ना करो मैंने यह session इसलिए लाया कि मैं सिखाओं तब तो बच्चा करे मैं सिख मेरे को आपको दे देने है comment section में अराम से कर लेना pdf अभी मैं telegram पे डाल दूँगा pdf जश्ट में telegram पे डाल रहा हूं 57 मिनट में ठीक है सुबह 9 बजे science की free class चलती है youtube पर harisar की वह आप ले सकते हो आज महराथन होगी up police की वह आप ले सकते हो test series लेनी है railway की तो अपनी quick tricks test series पर जाकर अपनी application को download कर लेना और आप first hundred coupon लगाकर discount मिल जाएगा भी offer चल रहा है ठीक है साथ के साथ अगर आप मेरे record breaking best से जुड़ना चाहते हो जा मैथ reasoning gkgs सम मिलेगी तो 60% तक की छूट आपको मिल रही है अपने वाले batch पर तो 1899 में यह batch मिल रहा है 31 तारिक से पहल कम कर दी गई है क्योंकि युद्ध की तयारी युद्ध से पहले की जाती है पूरा basic से लेकर advance तक होगा अगर कोई query आ रही है कोई दिक्कत आ रही है तो भाईया call कर सकते हो WhatsApp कर सकते हो अपनी application पर सुबह शाम को 6 बजे तक ठीक है हाँ और individual batches पर भी छूट मिल रही है वो अच्छे से पढ़ो चैनल को subscribe कर लो session कैसा लगा यह मुझे बताना आप लो क्योंकि ऐसे session में और भी प्लान कर रहा हूं लगातार जहां मैं टिग्नोमेट्री के कुछ कुछन कराऊंगा कभी कि यह आएंगे यह मेरा research है जो मैं research work आपको दे रहा हूं ठीक है मिलते हैं प्यारे तरीके से पढ़ो यार टेंशन लेने की जर्वत नहीं है मैं सब कवर करवाऊंगा बाए बाए